हेलो दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग। भाई आज की रेसिपी है चाट पकौड़ी के साथ खाई जाने वाली चटपटी hari chutney. तो दोस्तों hari chutney बनाने के लिए हमने लिया है आधा कप नारियल और आधा कप हमने लिया है भुना हुआ चना, और जो धनिया लिए ना वो हमने डंडी सहित ली है, सिर्फ पत्तियाँ पत्तियाँ नहीं ली हैं, और छह हरी मिर्च ली हैं और साथ में ली हैं चार लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक का टुकड़ा और आधा कप के करीब हमने लिया है दही। तो भाई चलिए फटाफट hari chutney बना करके तैयार कर लेते हैं। और देखिए हमने बड़ा जार लिया हुआ है, मतलब मीडियम साइज वाला, और इसमें सभी चीज़ों को हम ऐड कर देंगे क्योंकि बहुत छोटा वाला जो chutney जार होता है ना उसमें अगर ये सारी चीज़ें ऐड करेंगे तो मतलब फैलेगी बाहर, अच्छे से ग्राइंड नहीं होगी, इसलिए हमने देखिए थोड़ा सा मीडियम साइज वाला ही जार लिया है। और देखिए सभी चीज़ों को हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं, एक साथ ही इसमें हम सभी चीज़ें डाल देंगे और बहुत ही स्वादिष्ट ये देखिए chutney बनकर के तैयार होती है। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि चाट पकौड़े के लिए chutney है, आप इसे खाने के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और देखिए इसमें हम एक चम्मच भुना हुआ जीरा डाल रहे हैं, इसे हमने तवे पर ड्राई रोस्ट कर लिया था, और एक चम्मच हमने इसमें नमक ऐड कर दिया है और आधा कप हम इसमें ऐड कर रहे हैं पानी। तो भाई अब चलिए इसे बढ़िया से ग्राइंड कर लेते हैं। और ये देखिए हमारी hari chutney बनकर के तैयार है, बहुत ही बढ़िया, देखने में भी अच्छी लग रही है। और अगर आप धनिया थोड़ा और ज़्यादा डालेंगे ना तो और ज़्यादा हरी हरी chutney बनेगी। तो धनिया आपके अकॉर्डिंग है कितनी आप ऐड करना चाहते हैं, लेकिन भाई बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही लाजवाब chutney लगती है ये। मतलब एक बार अगर आप ये बनाएंगे तो डेफिनेटली सभी को पसंद आएगी। और ये देखिए मतलब चाट पकौड़ी हो या पराठा पूड़ी, खाने के साथ भी आप इसे दे सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है क्योंकि इसमें दही भी पड़ा है ना तो हल्का सा इसमें खट्टापन भी आता है। तो भाई थोड़ी सी खट्टी चटपटी hari chutney बनकर तैयार है। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये hari chutney की रेसिपी का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और प्यारे प्यारे कमेंट करें।